हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में SSC CHSL exam के 10 जनवरी के फर्स्ट सेकेंड थर्ड शिफ्ट में पूछे गए सभी जीके क्वेश्चंस को देखेंगे और साथ ही दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट भी देखेंगे। तो दोस्तों अगर आपके आगे की डेट में SSC CHSL का एग्जाम है तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न पूछा गया है, फीबा बास्केटबॉल महिला विश्व कप का खिताब किस देश ने जीता है? तो दोस्तों ऑप्शन में दिया गया था अमेरिका, जापान, चीन, भारत। तो दोस्तों फीबा बास्केटबॉल महिला विश्व कप का खिताब जो है अमेरिका देश ने जीता है, ठीक है। तो इसका अमेरिका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हरियाणा ने कितने पदक जीता है? तो दोस्तों दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा संस्करण मध्य प्रदेश के आठ शहरों में हुआ है, जिसमें महाराष्ट्र एक सौ इकसठ पदक के साथ शीर्ष स्थान पर तथा हरियाणा एक सौ अट्ठाईस पदक के साथ दूसरे स्थान पर रहा है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस पदक जीता है, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि आईपीएल पंद्रहवें सीजन में कौन सी टीम क्वालिफाई नहीं कर पाई थी? तो दोस्तों जो टीम क्वालिफाई किया था जो है Gujarat Titans, Rajasthan Royals, Lucknow Super Giant, Royal Challenger Bengaluru, ये सभी दोस्तों टीम जो है क्वालिफाई किया था। तो इसके अलावा जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है, अप्रैल 2022 में पाकिस्तान का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया है? तो दोस्तों अप्रैल 2022 में पाकिस्तान का प्रधानमंत्री जो है शहबाज शरीफ को बनाया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि दल बदल भारतीय संविधान के किस अनुसूची में प्रावधान है? तो दोस्तों दसवीं अनुसूची में दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है। यह संविधान में बानवे संशोधन उन्नीस सौ पचासी ईस्वी के द्वारा जोड़ी गई है। तो इसका आंसर हो जाएगा दसवीं अनुसूची, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि समवर्ती सूची में कौन सी विषय नहीं आते हैं? तो दोस्तों समवर्ती सूची के अंतर्गत बावन विषय, कुल बावन विषय आते हैं, जैसे शिक्षा, वन, समाचार पत्र, दीवानी एवं फौजदारी मुकदमे, श्रम कल्याण, कारखाने, परिवार नियोजन, प्रदूषण नियंत्रण, आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन, ये सभी दोस्तों समवर्ती सूची के विषय हैं। तो इसके अलावा जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया जबलपुर किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों जबलपुर जो है नर्मदा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो आगरा जो है जमुना नदी के किनारे स्थित है, अयोध्या सरजू नदी के किनारे स्थित है, कानपुर गंगा नदी के किनारे स्थित है, गुवाहाटी ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे स्थित है, लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है और दिल्ली जमुना नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि मोहिनीअट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों मोहिनीअट्टम जो है दो राज्य का लोक नृत्य है, केरल और आंध्र प्रदेश का। तो जो ऑप्शन में दिया गया होगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि कथक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों कथक नृत्य जो है उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है, ठीक है। आगे देखते हैं, दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि पांड्य वंश की राजधानी कहाँ थी? तो दोस्तों पांड्य वंश की राजधानी मदुरै थी, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि यू आर एल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो दोस्तों यू आर एल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी है और सीईओ परमेश्वरन अय्यर है, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि पीएफआई कितने सालों के लिए बैन किया गया है? तो दोस्तों पीएफआई का फुल फॉर्म होता है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया और पीएफआई का गठन जो है 22 नवंबर 2006 को हुआ था और इसे पाँच साल के लिए बैन किया गया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर पाँच साल हो जाएगा। आगे देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ में किसको शामिल किया गया है? तो दोस्तों बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के प्रथम समूह में स्कूल के माध्यम से माता पिता को शामिल किया गया है। दूसरे समूह में डॉक्टर, नर्सिंग, हॉस्पिटल एवं ससुराल वाले को शामिल किया गया है। तो जो आपका समूह पूछा गया होगा इससे देख लीजिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है प्रशांत महासागर का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? तो दोस्तों ये प्रश्न जो है कंफर्म नहीं है, पूछा गया कि नहीं पूछा गया है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा मरियाना गर्त, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है मोमबत्ती बुझाने के बाद लौ का रंग कैसी हो जाती है? तो दोस्तों मोमबत्ती बुझाने के बाद लौ का रंग जो है नीला हो जाती है, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि व्यास सम्मान 2022 के लिए किसे चुना गया है? तो दोस्तों व्यास सम्मान 2022 के लिए डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को चुना गया है और इसका उपन्यास जो है पागल खाना है, ठीक है। अगर दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा व्यास सम्मान 2021 किसको दिया गया है, तो असगर वजाहत को दिया गया है, महाबली के लिए दिया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया नीति आयोग का गठन कब किया गया है? तो दोस्तों नीति आयोग भारत सरकार द्वारा 1 जनवरी 2015 को गठित एक नई संस्थान है जिसे योजना आयोग के स्थान पर बनाया गया है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 1 जनवरी 2015 को गठित किया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि 2018 एशियाई खेलों में भारत के उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक कौन था? तो दोस्तों 2018 एशियाई खेलों में भारत के उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक नीरज चोपड़ा था, ठीक है, जो भाला फेंक से संबंध रखते हैं। अब दोस्तों 2018 एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग में किया गया था, ठीक है। समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक रानी रामपाल थी, ठीक है। भारत की पदक तालिका में कुल उनहत्तर पदकों के साथ आठवें स्थान आठवें स्थान पर रहा था और चीन कुल दो सौ नवासी पदक के साथ शीर्ष स्थान पर रहा था, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है, दिल्ली सल्तनत की प्रथम महिला शासिका कौन थी? तो दोस्तों दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका जो है रजिया सुल्तान थी, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि रजिया सुल्तान के नाम से लोकप्रिय 1236 से 1240 तक दिल्ली के शासक थे। यह पहली मुस्लिम महिला शासक थी और अपने पिता इल्तुतमिश के उत्तराधिकारी बनी और 1236 ईस्वी में दिल्ली के सल्तनत बनी, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के क्रांति में मेरठ से किसने प्रतिनिधित्व किया था? तो दोस्तों राव कदम सिंह जो है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के क्रांति में मेरठ के पूर्वी क्षेत्र में क्रांतिकारियों का नेता था, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा राव कदम सिंह, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि कुल्लू घाटी को मनाली से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? तो दोस्तों रोहतांग दर्रा जो है भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में कुल्लू घाटी को मनाली से जोड़ती है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा रोहतांग दर्रा। आगे देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है the great wall of China कब बनी थी? तो दोस्तों the great wall of China जो है 220 ईसा पूर्व में बनी थी, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है मणिक लाल वर्मा का संबंध किससे है? तो दोस्तों मणिक लाल वर्मा का जन्म जो है बिजोलिया में हुआ था। उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा के सदस्य थे। वे लंबे समय तक बिजोलिया किसान आंदोलन से जुड़े रहे, ठीक है। तो जो आपका ऑप्शन में दिया गया होगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया वर्ष 2022 में भारत का जीडीपी में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो पांचवा स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों पहला स्थान जो है संयुक्त राज्य अमेरिका को प्राप्त हुआ है, दूसरा चीन, जापान तीसरा स्थान, जर्मनी चौथे और पांचवा भारत है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया वर्ष 2022 में भारत के अटॉर्नी जनरल किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों वर्ष 2022 में भारत के अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी को नियुक्त किया गया है, जो सोलहवें नंबर के अटॉर्नी जनरल है, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया किसे नियुक्त किया गया है? तो तुषार मेहता को नियुक्त किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो डी वाई चंद्रचूड़ है, ठीक है, जो पचासवें नंबर की है। आगे देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि झारखंड में कौन सी घाटी स्थित है? तो दोस्तों झारखंड में पतरातू घाटी स्थित है, जो बेहद खूबसूरत और प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर है। इस घाटी की सुंदरता नैनीताल और मनाली की तरह है। पतरातू घाटी झारखंड के रामगढ़ जिले में स्थित है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पतरातू घाटी, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल 2022 में किसने योगासन में गोल्ड मेडल जीता है? तो दोस्तों पूजा पटेल जो है योगासन में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली खिलाड़ी बनी है। तो इसका आंसर हो जाएगा पूजा पटेल, ठीक है। इसका आयोजन कहाँ किया गया था दोस्तों? तो गुजरात में किया गया था। महाराष्ट्र सबसे अधिक 140 पदक जीता है, जिसमें स्वर्ण उनचालीस है। सर्विसेज जो है 128 पदक के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है और स्वर्ण पदक इकसठ पदक जीता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा सभी फैक्ट को। आगे देखते हैं।
दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पीवी सिंधु कौन सी पदक जीती थी? तो दोस्तों बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पीवी सिंधु स्वर्ण पदक जीती थी। और दोस्तों बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन बर्मिंघम इंग्लैंड में किया गया था और शुभंकर पेरी द बुल था। प्रथम स्थान प्रथम स्थान जो है ऑस्ट्रेलिया को प्राप्त हुआ। भारत का पदक तालिका में चौथा स्थान प्राप्त हुआ, जिसमें दोस्तों भारत बाईस स्वर्ण पदक के साथ कुल इकसठ पदक जीता है। ठीक है, उद्घाटन समारोह में भारत का ध्वजवाहक पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह मनप्रीत सिंह था। ठीक है, और समापन समारोह में ध्वजवाहक अंचत शरद कमल और निकहत जरीन था। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय संविधान में अनुच्छेद दो सौ अंठावन किससे संबंधित है? तो दोस्तों दो सौ अंठावन जो है कुछ दशाओं में राज्यों के शक्ति प्रदान करने आदि की संघ की शक्ति से संबंधित है। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ दो सौ अंठावन कस किससे संबंधित है? तो संघ के कृत्य सौंपने की राज्यों की शक्ति से संबंधित है। ठीक है, आगे देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सिक्किम के उत्तर पश्चिम भाग में नेपाल और भारत की सीमा पर स्थित कंचनजंगा भारत की सबसे ऊंची और दुनिया की तीसरी सबसे चोटी है। तो इसका आंसर हो जाएगा कंचनजंगा। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं माउंट एवरेस्ट नेपाल में सागरमाथा कही जाने वाली यह चोटी दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई अठासी सौ अड़तालीस मीटर है। ठीक है, तो ध्यान रखेगा सभी फैक्ट को। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि डेविस कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों डेविस कप एक अंतर्राष्ट्रीय पुरुष टेनिस स्पर्धा है, तो टेनिस से संबंधित है। ठीक है, आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो दोस्तों विश्व का सबसे ऊंचा पठार तिब्बत का पठार है, जो 5000 मीटर ऊंचा है। ठीक है, जो उत्तर में कुनलुन तथा दक्षिण में हिमालय पर्वतों से घिरा हुआ है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रसिद्ध उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक कौन है? तो दोस्तों प्रसिद्ध उपन्यास दुर्गेश नंदिनी का लेखक जो है बंकिम चंद्र चटर्जी है। ठीक है, आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि जलदूत ऐप क्या मापने के लिए बनाया गया है? तो दोस्तों जलदूत ऐप ग्राम रोजगार सहायक के साल में दो बार मानसून के पूर्व और मानसून के बाद चयनित कुओं के जल स्तर को मापने में सक्षम बनाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा कुओं के जल स्तर मापने में मापने के लिए बनाया गया है। ठीक है, आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता का खोज किसने किया है? तो दोस्तों उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी ने हड़प्पा का उत्खनन किया है। इसी प्रकार दोस्तों इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता रखा गया। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि राखल दास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खोज की है। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में है। ठीक है, आगे देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया कालबेलिया लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? दोस्तों कालबेलिया लोक नृत्य जो है राजस्थान राज्य से संबंधित है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं घूमर, कालबेलिया, फुंदी, पनिहारी, ये सभी दोस्तों राजस्थान का लोक नृत्य है। रासलीला, नौटंकी, कजरी, झूला, कथक, ये सभी दोस्तों उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि जीवाणु यानी बैक्टीरिया के द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? तो दोस्तों जीवाणु द्वारा होने वाला रोग जो है टिटनस, हैजा, टाइफाइड, क्षय रोग, डिप्थीरिया, प्लेग, काली खांसी, निमोनिया, गोनोरिया, सिफिलिस, ये सभी दोस्तों जीवाणु से होने वाला रोग है। तो जो आपका ऑप्शन में दिया गया होगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया जब एम द्रव्यमान की कोई वस्तु भी वेग से चल रही है, अगर वस्तु का वेग दोगुना कर दिया जाता है तो संवेग पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो संवेग का फॉर्मूला क्या होता है? P is equal to M V होता है, ठीक है। और v का वैल्यू क्या कर दिया जा रहा है? दोगुना कर दिया जा रहा है, तब नया संवेग क्या होगा? तो P डैश is equal to क्या हो जाएगा? M, अब v का दोगुना कर दिया जा रहा है तो टू भी हो जाएगा, यानी टू एम भी। तो एम भी किसका वैल्यू बराबर है? तो P के बराबर है, तो P डैश is equal to कितना हो जाएगा? टू पी, यानी दोगुना कर हो जाएगा, तो दोगुना आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया भारत के पूर्वी तट पर स्थित कौन सी पतन है? तो दोस्तों पारादीप जो उड़ीसा राज्य में है और हल्दिया जो पश्चिम बंगाल राज्य में है, भारत के पूर्वी तट पर स्थित पतन है, ठीक है। जबकि कोचिन जो केरल में है और कांडला गुजरात में स्थित है जो पश्चिम तट के पतन है। तो इसका आंसर हो जाएगा पारादीप और हल्दिया, ठीक है। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि आयुध अधिनियम यानी आर्म्स एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? तो किस वर्ष पारित हुआ? उन्नीस सौ उनसठ में पारित हुआ, ठीक है।